Hello Friends Aajke Es video में मैं आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल का जो करंट लोकेशन है आप उसको किस तरह से चेंज कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने मोबाइल का जो करंट लोकेशन है उसको किस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, bell ican को जरूर से प्रेस कर लें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, वो आपको डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन सी एप्लीकेशन और उसको किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने चले जाना है अपने गूगल प्ले स्टोर में और गूगल प्ले स्टोर को ओपन करके आपको यहाँ पे सर्च बार के ऊपर क्लिक करना है। और सर्च बार के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है gps इमुलेटर। तो यहाँ पे मैं इसको सर्च कर लेता हूँ और सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों ये वाला एप्लीकेशन आपको ये डाउनलोड करना है और ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करके इसको सिंपल ओपन नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों आप स्टार्टिंग में इसको ओपन कर लोगे तो ये सारा सेटिंग जो आपका गड़बड़ हो जाएगा। तो दोस्तों आपको इसको ओनली ऑन आपको यहाँ पे इसको इंस्टॉल करना है इस प्ले स्टोर से जाकर और इसको ओपन नहीं करना है, ठीक है। अभी दोस्तों इसको बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली आपको चले जाना है अपने मोबाइल का जो सेटिंग है वहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने मोबाइल का जो सेटिंग है वहाँ पे चले जाता हूँ और मोबाइल के सेटिंग में जाकर दोस्तों आपको यहाँ पे पहले एक सेटिंग सर्च करना है। आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे टाइप करना है डी ई, ठीक है। आपको यहाँ पे डी ई यहाँ पे टाइप करोगे तो दोस्तों आपके सामने इतने सारे नाम जो है आपको शो हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको डी ई का मतलब होता है डेवलपर सेटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे डेवलपर सेटिंग आप यहाँ पे टाइप करके देख सकते हो कि आपके मोबाइल फ़ोन में डेवलपर सेटिंग है कि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास है डेवलपर ऑप्शनल, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे मेरे पास है, ठीक है। तो इसका यहाँ पे आप सर्च करके देख सकते हो कि ये वाला सेटिंग है या नहीं है। तो ये वाला मेरा कंफर्म हो गया कि यहाँ पे मेरा ये वाला सेटिंग है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो दोस्तों आप अबाउट सेक्शन में जाकर आप वहाँ पे डबल बार टैप करोगे तो दोस्तों आपको वहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है, आपका वो सेटिंग मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है अपने नीचे की साइड में स्क्रॉल करते हुए आपको चले जाना अबाउट वाले सेक्शन में, ठीक है, या फिर आपका एडिशनल सेटिंग में। तो दो, या तो दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में अबाउट वाला सेटिंग होगा या फिर एडिशनल सेटिंग होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मेरा एडिशनल सेटिंग है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा डेवलपर ऑप्शनल सेटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद दोस्तों ये वाला डेवलपर ऑप्शनल सेटिंग जो है आपका यहाँ पे डिसेबल होगा, तो आप इसको इनेबल कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी इनेबल है। और उसके बाद दोस्तों आपको चले जाना है नीचे की साइड में स्क्रॉल करते हुए और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको आना है नीचे की साइड में सेलेक्ट मॉक लोकेशन ऐप, यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो वाला एप्लीकेशन मैंने आपको बताया था gps इमुलेटर, वो वाला एप्लीकेशन को हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है।
यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको चले जाना है, बैक होना है कंप्लीट। और बैक होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल चले जाना gps इमुलेटर वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलकर ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस वाले एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों I agree का बटन आएगा तो आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है, ओनली ऑन, बस इतना ही आपको यहाँ पे काम करना है इस वाले एप्लीकेशन में, ठीक है। यहाँ पे मैंने पहले ही ओपन करके देखा था कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे मेरा पहले से ही किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस एप्लीकेशन को बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है अपने मोबाइल का जो आ, मैप वाला जो एप्लीकेशन है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मैप वाला जो सेटिंग है उसको यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और ओपन करके दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च करना है जहाँ पे आपका लोकेशन चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ दिल्ली, ठीक है। मैंने यहाँ पे दिल्ली टाइप करा और यहाँ पे टाइप करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा दिल्ली आ गया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिल रहा है स्टार्ट, सेव और शेयर का बटन, ठीक है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, शेयर वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। शेयर वाले बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे gps इमुलेटर का एक सेटिंग यानी कि gps इमुलेटर वाला एप्लीकेशन आपको दिखेगा, तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे की साइड में आपको बीच में ग्रीन कलर का एक आइकन दिख रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ये परमिशन बोलेगा कि यहाँ पे आप ओके कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको ओके कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ के लिए बोला जाएगा, तो आपको यहाँ पे इसको अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ छेड़ा-छाड़ी नहीं करनी है इस ऐप में और आपको चला जाना है, बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको फिर से जाना है अपने मोबाइल का जो सेटिंग होता है वहाँ पे, और वहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है नोटिफिकेशन वाली सेटिंग में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मेरा नोटिफिकेशन वाला सेटिंग दिख रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा ये वर्क कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आपको नीचे की साइड में एमुलेटर वाला जो एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे देखना है एमुलेटर वाला एप्लीकेशन है या नहीं है, शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा gps वाला एमुलेटर वाला जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे ऑन है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे चेक करना है कि ऑन है या बंद है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी ऑन है, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे बैक कर देता हूँ और बैक करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है नीचे की साइड में, आपको यहाँ पे मिलेगा लोकेशन वाला, जो कि आपको मैं दिखाता हूँ लोकेशन। ओके, यहाँ पे नीचे की साइड में आपको मिलेगा लोकेशन वाला सेटिंग, तो यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा इमुलेटर यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है फिर से आपको गूगल मैप के अंदर, ठीक है। मैप को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है फिर से यहाँ पे स्टार्ट के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट के बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ और फिर से हम इसको बैक कर देते हैं। अभी दोस्तों आपका जो है करंट लोकेशन जो है चेंज हो चुका है। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ मेरा यहाँ पे करंट लोकेशन क्या है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा यहाँ पे जो है करंट लोकेशन आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे दिल्ली शो कर रहा है, न्यू दिल्ली यहाँ पे शो कर रहा है। मैंने वहाँ पे दिल्ली टाइप करा था तो यहाँ पे मेरा शो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप कुछ इस तरह से अपना जो है करंट लोकेशन को चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मेरा करंट लोकेशन चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरह से अपना करंट लोकेशन को चेंज कर सकते हो। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक शेयर comment जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell ican को जरूर से प्रेस करें, ठीक है। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।